ओम शांति। बाबा ने हमें आते ही पहली पहली स्मृति दिलाई, तुम कौन हो? और हमें याद आ गया कि हम इस देह में विराजमान चैतन्य आत्मा हैं। हम इस देह की मालिक हैं। हमने अनेक देह लिए हैं, छोड़े हैं। देह बदलती आई हूँ मैं आत्मा। जैसे हमारी एक माला है शरीरों की और आत्मा है उसके मध्य में धागा। तो मैं आत्मा शरीर बदलते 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 अब एंड में आ गई हूँ। बाबा ने केवल स्मृति नहीं दिलाई आत्मा की, बल्कि ये याद दिलाया, तुम आत्माएँ संपूर्ण पवित्र थे। तुम्हारी प्योरिटी धीरे धीरे समाप्त होती आई। अब तुम इम्प्योर हो गए हो। अब तुम्हें फिर से पावन बनना है। उन्होंने हमें याद दिलाया, बच्चे, तुम शांत हो, शांति तुम्हारी ओरिजिनल नेचर है, पीसफुल हो, तुम्हारे अंदर बहुत बहुत शांति की शक्ति है। उन्होंने हमें याद दिलाया, तुम आत्माएँ प्रेम स्वरूप हो, तुम्हारे अंदर सभी के लिए बहुत प्यार है, तुम्हें प्यार बांटने की शक्ति है, प्यार का अखुट भंडार है तुम्हारे पास। तुम सारे धर्मों की आत्माओं को प्यार दे सकते हो। उन्होंने हमें याद दिलाया, घृणा, नफरत, ईर्ष्या, द्वेष का तुम्हारे मन मंदिर में कोई स्थान नहीं। याद दिलाया, तुम आत्माएँ सुख स्वरूप हो, तुम्हारे अंदर सुखों का भंडार समाया हुआ है। तुम अपने विकारों के कारण, व्यर्थ की इच्छाओं, कामनाओं के कारण, और तुमने अपनी शक्तियाँ सारी गंवा दी, इस कारण दुखी हो रहे हो। तुम सुख स्वरूप हो। उन्होंने हमें याद दिलाया, तुम बहुत शक्तिशाली हो। ये विशेष बात याद दिलाई। ईश्वरीय शक्तियाँ तुम्हारे पास हैं, तुम शक्तियों की भंडार हो। कितनी सुंदर चीजें याद दिलाई। हमें याद आया जो याद आता है उसको आत्मा स्वीकार कर लेती है, और जो कुछ वो स्वीकार कर लेती है उसका वो स्वरूप बन जाती है। इसलिए जितनी जितनी स्मृतियों की याद आएगी, जो बाबा ने हमें याद दिलाया वो याद आएगा, उतना उतना हमारी स्थिति श्रेष्ठ बनती ही जाएगी। इसलिए बाबा ने जो कुछ हमें याद दिलाया उसे हम याद किया करें। बच्चे, तुम पाँच हजार वर्ष पहले कैसे थे, हम याद करें जरा उसको, तो हमारे वो संस्कार इमर्ज हो जाएंगे। तो आइए हम सभी स्मृति स्वरूप बने, अपनी स्मृतियों को रिफाइन करते चलें, उन स्मृतियों में स्थित होते चलें, अर्थात उनका स्वरूप बनते चलें। मैंने पहले भी उदाहरण दिया है, मान लो आप शांति में बैठे हैं और बैठे-बैठे आपको पाँच साल पहले की कोई बहुत सुंदर घटना याद आ जाए तो आप मुस्कुराने लगेंगे, हंसने लगेंगे। आपके बच्चे, आपके परिवार वाले सोचेंगे, पूछेंगे, पापा क्या हुआ, खुश हो रहे हो बैठे-बैठे? आप क्या कहेंगे? एक बहुत अच्छी बात याद आ गई मुझे। तो देखो, जो बहुत बहुत अच्छी बात याद आ गई उसका जीवन स्वरूप बन गया। हमें बाबा ने बहुत अच्छी अच्छी बातें याद दिलाई है ना, वहाँ पहुँचा करें। जैसे वो अच्छी बात याद आते ही हम वहाँ पहुँच गए ना, तो खुश हो गए। यहाँ स्मृतियाँ भी जो बाबा ने हमें दिलाई, हम वहाँ पहुँचा करें तो सचमुच जीवन उनका स्वरूप बन जाएगा। सभी इस तरह का अभ्यास करें और अपने को स्मृति स्वरूप करके नष्टो मोहा बनाएं। ओम शांति।